What's up guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और स्टार्ट करते हैं आज का top most current affair MCQs with explanation for your upcoming female supervisor and other JKSSB exam. तो स्टार्ट करने से पहले इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सुपरवाइजर एग्जाम के लिए कि सुपरवाइजर के लिए हम फाइनली सीरीज जो है, रिवीजन सीरीज जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं Female Supervisor exam के लिए। सो, अगर आप अभी तक आप बच्चों ने Female Supervisor का हमारा पेड कोर्स ज्वाइन नहीं करा तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि ये कोर्स ज्वाइन करने के बाद आपको कोई भी किताब, कोई भी वीडियो या कहीं से भी कुछ भी चीज़ कलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। इसी में हम सारी चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। और the most important thing, we are providing hundred percent selection guarantee on our Female Supervisor exam. So join करने के लिए आप मैसेज करें मेरे WhatsApp number seven double zero six double three two seven and two four पे। मैसेज में आपको सिंपल लिखना सुपरवाइजर कोर्स। जैसे आप सुपरवाइजर कोर्स लिखोगे आपको सारी डिटेल प्रोवाइड कर दी जाएगी। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर लेक्चर। आज के लेक्चर का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पूछा गया है इन विच स्टेट, कौन सी स्टेट में did PM Modi inaugurated India's first under water metro. Question मतलब कौन सी स्टेट में पीएम नरेंद्र मोदी ने इंडिया का पहला अंडरग्राउंड मेट्रो जो है उसको इनॉग्रेट किया है, तो कौन सी स्टेट में करा है? इसका जो आंसर है that is West Bengal. कहां पे करा है? वेस्ट बंगाल। तो नरेंद्र मोदी साहब ने इनॉग्रेट करा इंडिया का पहला अंडरग्राउंड मेट्रो कोलकाता में, ठीक है, वेस्ट बंगाल कोलकाता में। और ये बेसिकली हुगली रिवर जो है ना कोलकाता में, उसके ऊपर जो है कंस्ट्रक्ट जो है वो किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए इन विच सिटी संसद खेल महाकुंभ three point, three point O being organise. तो कहां पे, कौन सी स्टेट में ये संसद खेल महाकुंभ जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है that is Hamirpur. क्या आंसर है? हमीरपुर। और इसको इनॉग्रेट करने वाले कौन से मिनिस्टर हैं? यूनियन मिनिस्टर अनुराग जो है उन्होंने इनॉग्रेट करा है संसद आ, खेल महाकुंभ को हमीरपुर, जो कहां पे जो है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, क्लियर है। और ये बेसिकली एक आप लोग कह सकते हैं it's a platform for young sports, sports talented के लिए, टैलेंट के लिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कि in which state India's first small scale LNG unit inaugurated. LNG का मतलब है लिक्विफाइड नेचुरल गैस, ठीक है। तो कौन सी स्टेट में ये एलएनजी यूनिट जो है, मतलब small scale, first small scale LNG unit जो है वो कहां पे इनॉग्रेट किया गया है इंडिया का, कौन सी स्टेट में किया गया है? तो इसका जो आंसर है that is Madhya Pradesh. कहां पे? मध्य प्रदेश में। और उसको इनॉग्रेट करने वाले कौन से मिनिस्टर थे? Union minister of petroleum and natural gas, जिनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, ठीक है। तो इन्होंने बेसिकली ये इंडिया का स्मॉल स्केल एनर्जी यूनिट जो है वो सेटअप किया। और किसके द्वारा किया गया ये? By gas authority of India limited द्वारा। क्लियर है? चलो अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए विद होम, किसके साथ एनएलसी, एनएलसी इंडिया ने green energy limited sign an agreement for solar power project. तो मतलब किसके साथ LNC India green energy limited ने साइन करा है एग्रीमेंट, किसके लिए? सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए। सो इसका जो आंसर है that is Gujarat energy development corporation limited के साथ, ठीक है। एनएलसी इंडिया ग्रीन लिमिटेड ने साइन करा है agreement Gujarat energy development corporation के साथ, ताकि ये लोग 600 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च कर सके, ठीक है, ओके। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which state government recently approve the green hydrogen policy in the state. तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने रिसेंटली अप्रूव करा है ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी अपने स्टेट में? तो इसका जो आंसर है that is Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अप्रूव करा है एक प्रपोजल सेटअप करने का, कितना, ये 800 मेगावाट कहाँ पे, अनपरा। ये इसकी जो कॉस्ट की अगर हम बात करें तो 8624 करोड़ की लागत के साथ ये जो ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी जो है you know इसको लॉन्च किया है अपनी स्टेट में। क्लियर? तो मतलब वहां पे हाइड्रोजन जो है वो ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है वो फाइनली सेटअप किए जाएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए in which state widow remarriage promotion policy has launched recently. तो कौन सी स्टेट में, कौन सी स्टेट में widow remarriage promotion policy scheme जो है वो लॉन्च करी गई है रिसेंटली। तो कौन सी स्टेट में ये लॉन्च करी गई है? इसका जो आंसर है that is Jharkhand. कहाँ पे? झारखंड। अब झारखंड के चीफ मिनिस्टर का क्या नाम है? झारखंड के चीफ मिनिस्टर का नाम है चंपाई, चंपाई सोरेन, ठीक है। और इन्होंने लॉन्च करा है state widow remarriage promotion scheme, और इस स्कीम के अंदर एक 2 लाख का जो आ, मतलब अमाउंट है वो दिया जाएगा विडो को जो शादी करेगी, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which Indian cricketer recently announces retirement from all form of cricketer. तो क्रिकेट, तो मतलब कहने का कौन से इंडियन क्रिकेटर ने फाइनली अनाउंसमेंट कर दी है अपने रिटायरमेंट की आ, क्रिकेट के सभी फॉर्म से। तो इसका जो आंसर है that is Shahbaz Nadeem, ठीक है। क्या आंसर है, क्या नाम है इनका? शहबाज नदीम। अब फाइनली ये आईपीएल में आपको देखने को मिलेंगे। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए recently which country become the first country to include the right to abortion in in its constitution. तो कौन सी कंट्री जो है वो पहली कंट्री बनी है जिसने राइट टू अबॉर्शन अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड करा है? ये क्वेश्चन में पूछा है। तो इसका जो आंसर है that is France. तो फ्रांस ने हिस्ट्री बना दी है पहला नेशन बनके अपने कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू अबॉर्शन को इंक्लूड करके। ओके डन। चलो अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए recently which institution institute host the all India research scholars summit 2024। 2024 में होने वाली ऑल इंडिया रिसर्च स्कॉलर्स जो है वो कौन सा इंस्टीट्यूट होस्ट करने वाला है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका जो आंसर है that is IIT Madras.
ठीक है, तो आईआईटी मद्रास जो है वो फाइनली होस्ट करने वाला all India research scholar summit, और ये 4 मार्च से लेकर 7 मार्च तक होने वाली है। ठीक है, और इसको ऑर्गेनाइज करने वाला कौन है? रिसर्च अफेयर काउंसिल। ठीक है, इन्होंने इसको ऑर्गेनाइज करा है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि इंदिराम्मा हाउसिंग स्कीम जो है रिसेंटली न्यूज में देखने को मिली, बताइए ये कौन सी स्टेट के साथ एसोसिएट है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। क्लियर? बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.